नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में गूगल के कुछ नए अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं अगर आप लोग गूगल ड्राइव, गूगल फोटो या फिर जीमेल आईडी साथ ही अगर आप लोग गूगल का यूज अपना डेटास को इस्टोर करने के लिए करते हो तो ये वीडियो आप लोग के लिए काफी यूसफुल रहेगा तो इस वीडियो को आप लोग एडिन सक जहुर देखे हैं गाईस मैं हूँ प्रदी प्रिजा पर चले शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Gmail ID पर क्या होता कि कई सारे लोग Gmail IDs बना कर रखते हैं गाईस और कई email ID का वो लोग use भी नहीं करते हैं तो क्या होता है कि उनकी Gmail ID उन्होंने बनाई हुई है वो सारी की सारी वैसे ही Google पर इस्टोर रहती है लेकिन 1st June 2021 से गाईस जब से Google नया अपडेट कर रहा है तब से जितनी भी Gmail ID आप लोग बना कर रखोगे और अगर उनका 2 साल के अंदर आप लोग ने use नहीं किया तो उस Gmail ID पर जितना भी data है वो सारा delete हो जाएगा और वैसे यह सही भी है गाईस कि आप लोग की Gmail ID है और आप लोग खुदी नहीं use कर रहे हो तो Google के लिए कहां से important रहेगा जब आपके लिए वो चीज important नहीं है तो Google के लिए तो होई नहीं सकती है देल आप लोग Google Photos पर गाईस unlimited photos इस्टोर कर पाते थे लेकिन अब आप लोग Google Photos एप्लिकेशन पर अपने unlimited photos इस्टोर नहीं कर पाऊए गाईस अब आप लोग के पास जो 15GB डेटा रहता है जिसे कि आप लोग को पता होगी हर email ID पर Google आप लोग को 15GB का डेटा इस्टोर करने की permissions देता है लेकिन अब आप लोग जो Google Photos पर photos या फिर videos जो भी आप लोग रखते हो वो भी आप लोग का उसी 15GB डेटा में count होगा और आप लोग को ये बात तो पता ही होगी जब 5G आजागा अभी 4G में ही downloading इतनी कम हो चुकी है कि आप लोग सहुच सकते हो कि जब 5G आजागा तो downloading कितनी कम हो जाएगी means सभी लोग सारा की सारा data server पर ही store करें guys जिसके लिए आप लोग को पेसे देने आप पढ़ेंगे means आप लोगों ने 15GB का data store किया एक email id पर और अगर आप लोग को और ज़्यादा उसकी limit बढ़ानी है तो आप लोग उसके लिए payment करके इसली बढ़ा सकते होगी जिसके लिए हमने already वीडियो बना रखा है और I hope कि आप लोग कोई पता ही होगा कि guys की आने वाले समय में storage कितनी important होने वाले क्योंकि कोई भी उस समय डाउनलोडिंग नहीं करें guys 4G में ही डाउनलोडिंग इतनी कम हो चुकी कि 5G में तो डाउनलोडिंग बिल्कुल खतम ही हो सकती है और साथ ही guys आप लोग का जो भी आप लोग Google Drive अगेरा पर अपने डेटा को store करके रखते हो और जब delete कर देते हो तो जो आपका data होता वो trash bin में चले जाता है लेकिन अब आप लोग last 30 days का ही data trash bin से वापस restore कर पाओगे Google ने काफी पहले ही नए अपडेट कर दिया था guys जिसके लिए हमने एक वीडियो में आप लोग को सारी information बता भी दी थी I hope कि आप लोग को ये वीडियो काफी पसंद आया हो guys और जो भी doubt हो आप लोग हमसे comment करके जभी बता दीजेगा और जो अभी हमने इस वीडियो में आपके साथ साही discussion की ये update Google 1st June 2021 से कर रहा है guys अपडेट तो हो चुका है लेकिन इसे apply वो 1st June 2021 से करेगा I hope कि आप लोग को वीडियो काफी पसंद आया होगा और कोई भी doubt रहे जाया तो guys प्लीज हमसे comment करके easily clear कर लीजेगा मिलते है guys किसी और नई वीडियो में किसी और नई trick के साथ हम आपके सामने फिर से available होंगे जब तक के लिए जहीं thank you for watching